जैशरी महांकाल जैशरी महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चनल में आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है आप जो प्यार सपोर्ट प्रदान कर रहे हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका बाबा महाकाल आपको हमेशा खुश रखे आरे में स्विड़ी में बात करेंगे कि आपके परिवार में आपके सत्रु कौन है। यह बहुत ज़्यादा युनीक और बहुत ज़्यादा महत्पून टापिक है आपके लिए वह बात इसलिए महत्पून है क्योंकि इस युग में पारिवारीक लडाई जगडे, पार परीवारी तकलीफे एक चरम पर है बहुत जादा हद तक बहुत सारी चीजेश हम बहुत सा लोग फेस करें और बहुत सारे लोगों को कहीं सारी तकलीफ इस विषे को लेकर होती है। तो हमारे परिवार में शत्रू कोन है, पहला पॉइंट यह है, या हमारे कोई भी शत्रू, तोनों पॉइंट हम इस वीडियो में cover करेंगे, और यह जो बाते मैं आपको इस यूडियो में बताऊंगा, यह आपके जीवन में शायद एक सकार अत्मक बदला उला सकती है, तो इ अगर आप अपनी कुंडली का अनालिसिस करवना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर नमबर चल रहे हैं, आप वाट्सप पर अपोइंट में लेकर मुझसे बात कर सकते हैं, अब आते हैं मुद्दे की बात पर, सबसे पहली बात कि जब भी पारिवारी एक सतोता की बात होती ही, त मत्धि से चीजों का अप तक आना, चीजों को छनकर आना, चनकर आना मतलब चीजों का きますी और वक्ति के दारा, किसी और मार्ध्यम से आपको बताना, और यही चीज जो है पारिवारी चत्रुता का पहला सबसे बड़ाखाराने, तो कौन वट्दी क्या कह रहा है, कैसा कह र लग रही है, सही नहीं लग रही है, लेकिन रियल में ये जो बात उन्होंने कही थी, वो इस विशे में नहीं कही थी, जिसमें आप समझ रहे हैं, और दूसरी बात है कि जब दोनों व्यक्तियों के बीच, पारिवारिक जो लोगों के बीच जब गलत फेमिया बढ़ जाती है तो वो कम कभी नहीं होती, बलकि वो गलत फेमिया आगे बढ़ती रहती है और वो बहुत बड़ी खाई बना लेती है, कुछ बातें ऐसी हो जाती, जो बातें नहीं होनी चाहिए और ये एक मुख्यतरवज है, तो इसमें पहली और मुख्य बात कह देना चाहता हूँ कि जब भी कभी भी इस तरह की चीजे हो, पारिवारिक शतुरुता शुरू वो यहीं से होती है तो आप कभी भी बेट कर, सुलह करके और बहार आ जाए क्योंकि इस दुनिया में दोस्तों सब दोस्त आपके साथ देंगे, सब देंगे लेकिन परिवार के लोग चाहें कुतने भी बूरेट क्यों न हो, कैसे क्यों न हो वो जरूर अपने परिवार के साथी का सपोर्ट करते हैं वो जो भी अच्छा बूरा जो भी हो, वो एक अलग बात है लेकिन वो सपोर्ट करते हैं, 90%, 90% यही होता है 10% में छोड़ सकता हूँ, अपवाद सरूप, उन पर मैं बात नहीं कहूँगा लेकिन यही चीज, इसलिए जब भी पारिवारी लोगों के बीच चीजे डिस्टुबूट हो, तो बेट कर बात करें और सुलह की और जाए, ताकि वो चीजे आपको लाइफ टैम डिस्टुब न करें और दूसरी बात, आप नेतिकता रहें, न्याइक रहें, वही आपका कर्मफले अच्छा लगो, लाइक करें, उनमाश्यवाई